प्यारे बच्चों, नमस्कार। मैं डॉक्टर भुवन चंद्र तिवारी, प्रवक्ता जीव विज्ञान। आज आपके साथ जीव विज्ञान विषय के कक्षा ग्यारहवीं में जो पहला अध्याय है, जीव जगत, उसका अध्ययन करेंगे और इसमें विभिन्न अधिगम उद्देश्यों पर चर्चा करेंगे। आज की चर्चा से हम इन जिन अधिगम उद्देश्यों को प्राप्त कर सकेंगे उनकी बात करते हैं। हम जान सकेंगे जीव विज्ञान और जीव शब्द की समझ को हम विकसित करेंगे। जीवों की अनूठी विशेषताओं का गहन आकलन और पहचान करना सीखेंगे। हमारे देश में बहुत प्रकार की जैव विविधता है, इसके प्रति हम छात्रों के मन में गौरव की भावना को उत्पन्न करना चाहेंगे और उस ये जानना चाहेंगे कि वो इसके महत्व को समझें। नामकरण की द्विपदीय और त्रिपदीय प्रणाली की समझ को विकसित करेंगे। जैविक नामकरण के सार्वभौमिक नियमों का ज्ञान हासिल करेंगे। छात्रों में कला कौशल, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, जिज्ञासु प्रवृत्ति और अवलोकन कौशल का विकास करने का हम प्रयास करेंगे। दैनिक जीवन में जीव विज्ञान का हमारे क्या-क्या महत्व है, इसको सहसंबंधित करना हम सीखेंगे। आइए सबसे पहले हम जीव विज्ञान शब्द का अर्थ समझने का प्रयास करते हैं। है क्या जीव विज्ञान? आपने कभी सोचा? जीव विज्ञान दरअसल विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवधारियों का अध्ययन किया जाता है। ये सभी प्रकार के जीवन रचना एवं जैव प्रक्रमों का विज्ञान है। ये एक प्रकार से उच्च स्तरीय अध्ययन में पृथ्वी पर जीव के विकास की गाथा है, जैव विकास की कथा है। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया, आपको मालूम है? सबसे पहले इस शब्द का प्रयोग लेमार्क और ट्राइवेरेनस ने सन 1801 ईस्वी में किया था। प्यारे बच्चों, क्या आपको मालूम है जीव विज्ञान के जनक कौन हैं? सोचिए। अरस्तु को हम जीव विज्ञान के जनक के रूप में जानते हैं। अब हम बात करते हैं जीवन क्या है। ये एक बड़ा ही दार्शनिक प्रश्न है, लेकिन हम इसके वैज्ञानिक पहलू पर बात करेंगे, जीव विज्ञान के दृष्टिकोण से देखेंगे। हम जीवन को कैसे परिभाषित कर सकते हैं। आप देखिए, ये जो जीव जगत है हमारा, कितना अद्भुत है, कितना निराला है। आप अपने आसपास देखिए, नाना प्रकार के भिन्न भिन्न प्रकार के जीव आपको दिखाई देते हैं और ये भिन्न भिन्न जीवों के विस्तृत प्रकारों की श्रृंखला हमको आश्चर्यचकित कर देती है।
ये जीव असाधारण कहने वाले वासस्थान, चाहे ठंडे चट्टान पहाड़ों पर, पर्वतों पर हो, पर्णपाती वन हो, महासागर हो, मीठे जल के झीलें हों या मरुस्थल हो, गर्म झरने जिनमें जीव रहते हैं, ये सब हमें आश्चर्यचकित कर देते हैं। आपने अपने आसपास देखा होगा, फ़िल्मों में भी देखा होगा कि सरपट दौड़ते घोड़े और सर्दियों में देखते हैं पक्षी बहुत दूर दूर स्थानों से प्रवास करने जाते हैं, घाटियों में खिलते हुए फूल और कभी देखा होगा समुद्र में आक्रमणकारी शार्क, इसकी सुंदरता हमको विस्मय और चमत्कार का आह्वान करती है। पारिस्थितिक विरोध और समष्टि के सदस्यों तथा समष्टि और समुदाय में सहयोग अथवा यहाँ तक कि कोशिका में आणविक गतिविधि से पता चलता है कि वास्तव में जीवन क्या है। हम जीवन जब जीवों के स्पष्ट अभिलक्षणों को देखते हैं तब पता लगता है कि जीवन के हम क्या परिभाषा देने वाले हैं। हम जिन अभिलक्षणों को देखते हैं उनकी चर्चा करते हैं, जीव वृद्धि करते हैं, जीव पर्यावरण के प्रति संवेदना और उसके अनुकूल क्रिया करने में सक्षम हैं। जीवों की एक विशेषता है कि वो स्वयं की प्रतिलिपि बना लेते हैं, स्वयं को संगठित करते हैं और इस संगठन के दौरान ही उसमें पारस्परिक प्रतिक्रिया होती रहती है। इसके साथ साथ जीव उद्गमन आदि ये सब जो है हम जीवों में एक सुस्पष्ट लक्षण के रूप में देखते हैं और इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जिनमें ये लक्षण पाए जाते हैं उनको हम जीव कहते हैं। आइए अब हम जीवों के इन सुस्पष्ट अभिलक्षणों को विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं, प्रयास करते हैं। हमने कहा कि सभी जीव वृद्धि करते हैं। वृद्धि क्या है? दरअसल में भार और संख्या में जब वृद्धि होती है तो हम कहते हैं कि जीव में वृद्धि हो रही है। तो वृद्धि के दो अभिलक्षण हैं, भार तथा संख्या में वृद्धि, और ये दोनों ही जीवों में पाई जाती है। बहुकोशिक जीव कोशिका विभाजन द्वारा वृद्धि करते हैं। जो एक कोशिक जीव हैं उनमें कोशिका विभाजन से वृद्धि भी होती है, जनन भी होता है। पौधों में यह वृद्धि जीवन पर्यंत चलती है। आप देखते हैं पौधे में अगर कोई टहनी काट देते हैं तो कुछ समय बाद उसमें टहनी आ जाती है, नई कोपल आ जाती हैं, तो उसमें कोशिका विभाजन द्वारा हमेशा वृद्धि होती रहती है। लेकिन प्राणियों में ये वृद्धि कुछ सीमित आयु तक होती है। हालाँकि ऐसा नहीं है, जब कहीं कोई चोट लगती है तो वहाँ पर रिपेयर होती है, वहाँ पर मरम्मत होती है और प्राणियों में कोशिका विभाजन विशिष्ट ऊतकों में होता है ताकि ये जो कोशिकाएँ मर रही हैं या विलुप्त हो रही हैं इनकी जगह नई कोशिकाएँ आ सकें।
अभी जैसे हमने बताया कि एक कोशिक जीव जो हैं वो विभाजन द्वारा वृद्धि करते हैं और ये उनमें विभाजन के साथ साथ वृद्धि के साथ साथ जनन की भी एक अभिलक्षण बन जाता है। अब हम जब बात करते हैं कि जीव वृद्धि करते हैं तो क्या ऐसा है कि केवल जीव ही वृद्धि करते हैं? आपने देखा होगा आपके आसपास चट्टान है, रेत के टीले हैं, गोलाश्म हैं, ये सब जो हैं वृद्धि करते रहते हैं। तो क्या हम ये मान लें कि ये मिट्टी के टीले, ये गोलाश्म, ये रेत के टीले, ये भी जीव हैं, क्योंकि ये भी वृद्धि कर रहे हैं? जरा इसके ऊपर आप चिंतन करिए, मनन करिए। निर्जीव बाहरी रूप से वृद्धि करते हैं, जबकि जीव आंतरिक रूप से वृद्धि करते हैं। इस अंतर को आप अंतर्सात कर लीजिए। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि वृद्धि को जीवों का एक विशिष्ट अभिलक्षण नहीं मान सकता, एक विशिष्ट गुण नहीं मान सकते हैं। जीवों में ये लक्षण जिन परिस्थितियों में परिलक्षित होता है, उनकी विवेचना करके ही ये समझना चाहिए कि ये जीव तंत्र का लक्षण है। अब हम दूसरे अभिलक्षण की बात करेंगे, जनन की बात करेंगे। जैसा कि हमने बताया कि बहुकोशिक जीवों में जो जनन है उसमें आपने देखा होगा कि वो अपनी से संतान उत्पन्न करते हैं। जो लैंगिक जनन है उसमें जीव के लगभग सभी अभिलक्षण उसे अपने माता-पिता से प्राप्त होते हैं। अलैंगिक जनन में केवल एक जनक भाग लेता है और इसके कुछ उदाहरण हमको बताए थे। जैसे आप देखते हैं बरसात में जगह-जगह फफूंद लग जाती है, जिसको आप कवक कहते हैं, ये बीजाणु द्वारा प्रजनन होता है। इसके अलावा यीस्ट और हाइड्रा में प्रजनन मुकुलन के द्वारा होता है। प्लेनेरिया एक बहुत अच्छा उदाहरण है जिसमें पुनर्जनन के द्वारा जनन होता है। अमीबा में जो जनन होता है वो विखंडन के द्वारा होता है। तो हम देख रहे हैं कि एक कोशिकीय जीव जैसे जीवाणु हैं, जिनको आप सामान्यतः बैक्टीरिया कहते हैं, या एक कोशिकीय शैवाल है जैसे क्लेमाइडोमोनास है, या अमीबा में जो जनन है वो वृद्धि का पर्यायवाची है, अर्थात इनमें वृद्धि के साथ साथ उसका वो हम जनन भी कह सकते हैं। तो कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि का अर्थ उनका वृद्धि भी हो रही है और उनका जनन भी हो रहा है। तो आपने देखा जनन जीवों का एक सुस्पष्ट लक्षण है, लेकिन कई बार आपने देखा होगा कई जीव ऐसे हैं जो प्रजनन नहीं करते हैं, जैसे खच्चर, बंध कार्यकर्ता मधुमक्खियाँ, अनुर्वर मानव युगल, जैसे आसपास देखा होगा कुछ शादीशुदा हमारे मानव समाज में व्यक्ति हैं, उनके बच्चे नहीं होते हैं, तो वो प्रजनन के क्षमता उनमें नहीं है, लेकिन क्या हम उनको निर्जीव कह सकते हैं? हमें सोचना चाहिए इसके विषय में। तो आप चिंतन करेंगे इस विषय में। तो हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जनन जीवों का एक समग्र विशिष्ट लक्षण नहीं हो सकता है। यद्यपि इसमें एक विशेष बात है जो आपको रेखांकित करनी है कि कोई भी निर्जीव वस्तु जनन करने में या अपनी प्रतिलिपि बनाने में सक्षम नहीं है।
क्या आप जानते हैं कि जीव कोशिकाओं में निरंतर रासायनिक प्रक्रियाएं होती रहती हैं? इन्हें क्या कहते हैं? सभी जीव रसायनों से बने होते हैं। ये रसायन अनवरत रूप से विभिन्न रासायनिक क्रियाओं के परिणाम स्वरूप जैव अणुओं में बदलते रहते हैं। कोशिका या जीव में होने वाली इन सभी रासायनिक क्रियाओं को उपापचय की प्रतिक्रिया कहा जाता है। तो किसी भी निर्जीव में उपापचयी क्रियाएं नहीं होती, ये बात तो स्पष्ट है। इसलिए उपापचय जो है वो जीवों का एक सुस्पष्ट लक्षण है। बच्चों, जीवों में अपने परिवेश या पर्यावरण को महसूस करने और इन पर्यावरणीय उद्दीपकों या संवेगों को जो भौतिक हो सकते हैं, रासायनिक हो सकते हैं या फिर जैविक हो सकते हैं, इनके प्रति संवेदनशीलता तथा प्रतिक्रिया देने की क्षमता होती है। पौधे बाहरी कारकों जैसे प्रकाश, पानी, तापमान या अन्य जीवों, प्रदूषकों आदि की प्रतिक्रिया देते हैं। दीप्तिकाल कि कितना प्रकाश पौधों को प्राप्त हो रहा है, तो दीप्तिकाल पौधों और प्राणियों दोनों ही प्रकार के मौसमी प्रजनक में प्रजनन को प्रभावित करता है। सभी प्राणियों में मानव ही केवल ऐसा जीव है जो स्वयं से अवगत है, अर्थात स्वचेतन है, जिसकी चेतना जागृत है। इसलिए चेतना जीवों को परिभाषित करने के लिए एक बहुत ही सुंदर अभिलक्षण हो जाती है। जब हम मानव के विषय में चर्चा करते हैं तब जीवों को परिभाषित करना और भी कठिन हो जाता है। महसूस किया आपने? देखिए, एक रोगी अस्पताल में अचेत अवस्था में लेटा हुआ है। हम देखते हैं वेंटिलेटर पर है, एक मशीन पर है जिसमें हृदय तथा फुफ्फुस को चालू करने के लिए मशीन लगाई हुई है। वो व्यक्ति, वह रोगी मृतक समान है, उसमें चेतना नहीं होती है, कोमा में पड़ा हुआ है। तो क्या जब व्यक्ति कोमा में होता है तो आम तौर पर वह कोई प्रतिक्रिया नहीं दिखाता है। तो क्या हमें जीव की मौलिक विशेषता के रूप में प्रतिक्रिया करने की क्षमता पर विचार करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? आप सोचिए इस बारे में। सभी जीव घटनाएं उसमें अंतर्निहित प्रतिक्रियाओं के कारण होती हैं। समझने की कोशिश करते हैं कैसे होती है। ऊतकों के गुण कोशिका में स्थित कारकों के कारण नहीं, बल्कि घटक कोशिकाओं की पारस्परिक प्रतिक्रिया के कारण हैं। इसी प्रकार कोशिकीय अंगों के लक्षण अंगों में स्थित आणविक घटकों के कारण नहीं, बल्कि आणविक घटकों के आपस में क्रिया करने के कारण होते हैं।
जो उच्च स्तरीय संगठन हैं, उनमें उद्गामी गुणधर्म इन प्रतिक्रियाओं के परिणाम स्वरूप ही होते हैं। सभी स्तरों पर संगठनात्मक जटिलता की पदानुक्रम में यह अद्भुत घटना यथार्थ है। अतः हम कह सकते हैं कि जीव स्वप्रतिकृति अर्थात अपने जैसी प्रतिलिपि बनाने में सक्षम, विकासशील तथा स्वनियमनकारी पारस्परिक क्रियाशील तंत्र है, जो बाह्य उद्यापन के प्रति अनुक्रिया की क्षमता रखते हैं। हमारे चारों ओर विस्तृत रूप से दृष्टिगोचर जीव जगत कैसा अद्भुत है, कौतूहलपूर्ण है, जैव विविधताओं से परिपूर्ण है। इसी कौतूहल व जैव विविधता ने मानव को सार्वभौमिक नाम पद्धति व वर्गीकरण की आवश्यकता को महसूस कराया है। अब हम बात करेंगे जैविक विविधता व वर्गीकरण की। प्यारे बच्चों, हमारे आसपास हर समय अनेक प्रकार के जीव दिखाई देते हैं। आप देखिए, गमले में उगे हुए पौधे, नाना प्रकार के पशु पक्षी, कीट पतंगे, और यदि हम किसी जंगल में जाएं तो वहाँ पर हमें अनेक प्रकार की प्रजातियाँ दिखाई देती हैं, स्पीशीज दिखाई देती हैं। पृथ्वी पर स्थित जीवों की संख्या तथा उनके विभिन्न प्रकार जैविक विविधता कहलाती है। अब तक ज्ञात वर्णित स्पीशीज की संख्या आपको मालूम है कितनी है? कभी आपने सोचा? बच्चों, ये लगभग 1.7 मिलियन से लेकर 1.8 मिलियन तक हो सकती है और अभी इसकी खोज जारी है। यही जैविक विविधता है। नए तथा पुराने क्षेत्रों की सतत खोज में हम नित्य नए नए जीवों का पता लगा रहे हैं और ये चलता रहेगा। देखिए, एक चित्र है, इसमें आप विभिन्न प्रकार के जीव दिखाई दे रहे हैं, आप शायद इनको पहचानते होंगे। अब हम बात करेंगे नाम पद्धति की। तो आपको मालूम है विश्व में हर एक प्राणी का, चाहे वो पौधा है चाहे वो जंतु है, उसका एक नाम होता है। लेकिन बात क्या है कि हर जगह उसका अलग-अलग नाम होता है। तो वैज्ञानिकों ने सोचा कि क्यों ना इसे एक, एक मानक नाम हो जो संपूर्ण विश्व में एक ही नाम से जाना जाए। तो पहचानना और जीव का सही वर्णन अगर हमें पता हो और उसका नाम पता हो तो हम उस जीव को आसानी से पहचान लेते हैं। इसे ही पहचानना कहते हैं। जैसे आप जानते हैं ना, आप किसी को कहते हैं कि भाई ये मेरा दोस्त है, इसका फला नाम है, तो क्योंकि आपने उसके कुछ विशेष लक्षण पहचान लिए इसलिए आप उसको पहचानते हैं। इसी प्रकार से हम जीवों को, प्राणियों को, पौधों को भी पहचानते हैं।
प्रत्येक ज्ञात जीव को वैज्ञानिक नाम देने की प्रक्रिया को विश्व में जीव वैज्ञानिकों ने स्वीकार किया है। वैज्ञानिक नाम की एक गारंटी यह है कि प्रत्येक जीव का एक ही नाम रहता है। पूरे विश्व में, चाहे वो भारत में हो चाहे वो अमेरिका में हो, नाम एक ही रहेगा। पौधों के लिए वैज्ञानिक नाम का आधार international code of botanical nomenclature में दिखाया गया है। इसका एक संक्षिप्त जो रूप है वो है I C B N, international code of botanical nomenclature. अब हम वैज्ञानिक नाम के सार्वजनिक मान्य नियम को जानेंगे। द्विपद नाम पद्धति, जैसा कि नाम बता रहा है, प्रत्येक नाम के दो घटक वंश नाम तथा जाति संकेत पद हैं। इसका उदाहरण है मैंगीफेरा इंडिका। ये आम का वैज्ञानिक नाम है। इसमें मैंगीफेरा जो है वो वंश का नाम है, जबकि इंडिका प्रजाति संकेत पद है। इस नामकरण प्रणाली को एक स्वीडिश वनस्पति शास्त्री कैरोलस लीनियस ने सुझाया था। इसका उपयोग सारे विश्व के जीव विज्ञानी करते हैं। ये प्रणाली बच्चों बहुत ही सुविधाजनक है। नाम पद्धति के कुछ सार्वजनिक नियम हैं, इनके बारे में चर्चा करनी बहुत ज़रूरी है और परीक्षा में भी इसको पूछा जाता है, इसलिए इसको आप ध्यान से देखेंगे। ये नाम लैटिन भाषा में तिरछे अक्षरों में लिखे जाते हैं। जैसे उदाहरण है मैंगीफेरा इंडिका, आप देख रहे हैं तिरछी भाषा में लिखा हुआ है, तिरछे आकार में लिखा हुआ है। जैविक नाम में पहला शब्द वंश नाम होता है, जबकि दूसरा शब्द जाति संकेत पद होता है। जैविक नाम को जब हम हाथ से लिखते हैं तो दोनों शब्दों को अलग-अलग लिखते हैं और अलग-अलग रेखांकित करते हैं। आप देखिए ध्यान से, मैंगीफेरा इंडिका, दोनों को अलग-अलग लिखा गया है और दोनों को अलग-अलग रेखांकित किया गया है। वंश नाम का पहला अक्षर जब हम लैटिन में लिखते हैं तो वो बड़े अक्षर में होता है अंग्रेजी के, जबकि जाति संकेत पद अंग्रेजी में छोटे अक्षर से होना चाहिए। जैसे मैंगीफेरा इंडिका में एम बड़ा है जो वंश नाम है, जबकि इंडिका का आई छोटा है। जाति संकेत पद के बाद अर्थात जैविक नाम के अंत में लेखक का नाम संक्षेप में लिखते हैं। आप उदाहरण देखिए, मैंगीफेरा इंडिका लिन, अर्थात सबसे पहले इस स्पीशीज का वर्णन लीनियस ने किया था। अब हम चर्चा करेंगे त्रिपदीय नाम पद्धति की। त्रिपदीय नाम पद्धति हक्सले और स्ट्रिकलैंड द्वारा प्रस्तावित की गई है। इस नाम में तीन पद हैं, पहला वंश नाम, दूसरा प्रजाति और तीसरा उपप्रजाति। जैसे उदाहरण के लिए होमो सेपियंस सेपियंस, ये मनुष्य का नाम है।
गोरिल्ला, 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 आप देख रहे हैं तीनों शब्द एक जैसे हैं। वंश नाम, जा, जाति संकेत पद और प्रजाति संकेत पद तीनों ही एक प्रकार से हैं। जब तीनों शब्द एक बार से रिपीट करते हैं तो इनको हम अंग्रेजी में एक शब्द है टॉटनिम्स, इनको टॉटनिम्स बोलते हैं, जिसको हम हिंदी में अनुवाद करते हैं पुनर्पद नाम से। वह प्रक्रिया जिसमें जीवों को दृश्य गुणों के आधार पर सुविधाजनक वर्ग में वर्गीकृत किया जा सके, इसको हम वर्गीकरण पद्धति कहते हैं। उदाहरण के लिए पौधे अथवा प्राणी, बिल्ली अथवा कीट, ये सारे के सारे जो हैं ये वर्गीकरण में विभिन्न वर्ग हैं और टैक्सा विभिन्न स्तर पर एक एक वर्ग को बताता है। उदाहरण के लिए गेहूं, जंतु, स्तनधारी, बिल्ली, ये सभी विभिन्न स्तरों पर टैक्सा हैं। आइए वर्गीकरण पद्धति की बात करते हैं। विभिन्न प्रकार के जीवों की विविधता सहित उनके विषय में अध्ययन को वर्गीकरण पद्धति कहते हैं। अंग्रेजी में इसको हम सिस्टेमेटिक्स कहते हैं। सिस्टेमेटिक्स शब्द लैटिन शब्द सिस्टेमा अर्थात जीवों की नियमित व्यवस्था से संबंधित है। लीनियस ने अपने पब्लिकेशन का टाइटल सिस्टेमा नेचर चुना। वर्गीकरण पद्धति में पहचान, नाम पद्धति तथा वर्गीकरण, ये तीनों चीज़ें आती हैं। वर्गीकरण पद्धति में जीवों के विकासीय संबंध का भी ध्यान रखा गया है। प्यारे बच्चों, आज हमने जो कुछ भी सीखा है उसको जल्दी से देखते हैं हमने क्या-क्या सीखा। हमने जीव विज्ञान और जीवन शब्द का अर्थ जानने के प्रयास किया है। हमने देखा जीवों की विशेषताओं का कि उनके क्या सुस्पष्ट अभिलक्षण हैं, उनका हमने अध्ययन किया। हमारे जो चारों ओर जैव विविधता है इसका क्या महत्व है और जो जैव वर्गीकरण है इसका क्या महत्व है, ये भी हमने सीखने का प्रयास किया है। हमने पूरे जैव जगत में सार्वभौमिक नामकरण के नियमों को भी जानने का प्रयास किया है। अब हमने जो भी कुछ सीखा है इसका मूल्यांकन भी होना चाहिए। तो आपको अभ्यास के लिए कुछ प्रश्न दे रहे हैं। प्यारे बच्चों, इसको एक बार आप अवश्य करेंगे, ऐसा हम आपसे आशा करते हैं। पहला प्रश्न है, जीवों की विभिन्न परिभाषित विशेषताएं लिखें। दूसरा प्रश्न है, किसी भी पांच जीवित पौधों का चयन करें और भारत के कम से कम पांच क्षेत्रों में उनके सामान्य नामों का पता लगाएं। तीसरा प्रश्न है, जीव की उपस्थिति के लिए आप अपने घर के आसपास के क्षेत्र का अन्वेषण करें और दस जीवों की एक सूची बनाएं और उनके वैज्ञानिक नाम का भी पता लगाएं।
चौथा प्रश्न है, जीवों के किसी भी चार वैज्ञानिक नामों को उनके सामान्य नामों के साथ लिखें। और पांचवा और अंतिम प्रश्न है, जैविक वर्गीकरण प्रणाली की आवश्यकता पर चर्चा करें। तो प्यारे बच्चों, इस आशा के साथ कि आप आज आपने जो पढ़ा है उसका आप स्वाध्याय करेंगे और आने वाले भाग को भी पढ़ेंगे। इसी आशा के साथ शुभकामनाएं, धन्यवाद।